इन गर्म लहू से सीच खिला दिये जिसने पूल विराने में और अगली बात अगर आपके दिल तक छू जाए और अच्छी लगे तो तालिया मजाकर जरूर साथ देना मेरा और कहना क्या महाराना परताप जिसा कोई दूजा नहीं जमाने में कर्म लहू से सीच खिला दिये जिसने पूल विराने में महाराना परताप जिसा कोई दूजा नहीं जमाने में महाराना परताप जिसा कोई दूजा नहीं जमाने पहली बात में बताया कि जमाट साल के थे जानी उमर में थे क्या क्या कर्तब करके दिखाए थे तो आई ये सुन्दे पहली बात के बता के बता के रहां महाराना परताप जिसा कोई दूजा नहीं जमाने में जब आठ साल का बालक था जंगल में शेर नगेर लिया सीना चीर वीर भाला ने बैपे उसको धेर किया कुंबल गल में ढोल बजे लगी पर जाँ खुशी मनाने में ना राना परताप जिसा कोई दूजा नहीं जमाने में महराना परताप जिसा कोई दूजा नहीं जमाने में महराना परताप टकिसा कोई खुशी मरेड भाल में कभी रुक्या नहीं कभी जो क्या नहीं है गुबा में वो हल्दी काठी रुक्या नहीं कभी जो क्या नहीं है गवा वो हल्दी काठी चंदन की दर मेहकादी है वो चितबडी माठी भुके प्यासे विपदा काठी महारा ना परताब जिसा कोई तूजा नहीं जमाने वो एक अकेला भारी था उन धोके माज हचारों पे सत्य सनातन सूर वंश कभी जुटा नहीं मजारों पे ना नजर ना नजर हसीन नजारों पे लेन की तिहास रचाने में महारा ना परताब जिसा कोई तूजा नहीं जमाने परताब जिसा कोई तूजा नहीं जमाने के कले इतने बहादूर थे इतने बलवान थे कि अगर लोग आवाज सुनते थे तो थर-थर कापते थे एक बार बात अच्छे के तर थालिया बजाया करो हमारे छोटे-छोटे बच्ची बैठे हैं इन्हें भी तो पतार चलना चाहिए कि हमारे महाराना परताब कैसे थे आव मिलकर के अंतिम बात में किस तरह से बताया बलाओं और रहे हमारे बाओ जी मान सम्मान करते हैं बेसे हमारे डिपाट्मेंट से एक आंटी जीवान सम्मान करते हैं आप जो दात तालिया बजाय करों ही ढ़िए और किस तरह से बताब्ढ़ा की देहशत से दुश्मन भीन मारे मर जाते, पीव सवीता शीश जुकाते ये भगव मनुष के वाने में मारा ना परताप जिसा कोई तू जा नहीं जमाने में करम लहु से सीच किला दिये करम लहु से तू पूल बिलाने में मारा ना परताप जिसा कोई तू जा नहीं जमाने में